रात को मैं चट पे आई हूं हमारे चट से ऐसा कुछ दिख रहा है नजारा गाइस गुद मॉर्निंग आज है नाइक्स टे संडे है और रात को साड़े तीन वजे हम लोग दुपैर को निकले थे रात को साड़े वारा वजे गहल पहुंचे गुम फिर के तो यह है सुबा का नजारा एकदम खाली रात को इतनी भीड थी अवी एकदम खाली इस बर हमारा वो जो कपड़े वाली गेट बनती है वो भी नहीं वनी गैस यह देखिए हमारा जो लग्की वैंबू का प्लाइंट है कितना लंबा एकदम चट तक तो मम्मी ने मुझे कहा अपना हत्यार लेकर आना उसको काटने के लिए मैं अपना हतियार लेकर आई हूं अब सुबह सुबहीं अभी सुबह सुबह है सुबह हमको मलक्श्वीमा का फ्रशाद मिल गया और हम लोग सब खाना कहने बैठे अब हाए है पाने मैं चोकुलिगा ओर मोट तरता गई यहा याने आप आलर का कोर्स किया हुआ है भावी ने तो एक्सपेरिमेंट के लिए घर वालों से बेटर और कौन हो सकता है तो अभी हमारी टीसा मेरे हजबन के साथ घर आ गई है तो उसको लेके थोड़ा सा घूमने के लिए बाहर निकल गया है हम लोग जब से पहले मैं स्मार्ट चॉइस चली गए ही सब को लेके ये मेरी फ्रेंड का शॉप है और यहाँ पे देखे जब देखो बीड ही जमी रहती है फिर हम लोग थोड़ा बहुत गूम फिर के घर वापस आ गए क्योंकि हमें कटक रिटर्न भी आना था तो ज्यादा कुछ शूट भी नहीं कर पाई राइ, पाई देखावा देखावा पड़की बखें बड़की और दो चाहरीफे लगाले नहीं जासे वह तो घरवालों को बाई शाय बोल के हम लोग रास्ती की डेकुरेशन देखते हुए घर वापस आ गए थे तो गाइस अभी हम लोग घर पहुंच गए हैं और लुटे पिटे से हालत में हैं कलसे घुम रहे हैं घुम रहे हैं और उसके बाद ये टीसा आई हुए इतिया हमारे साथ भी होई उसको और बे मन था उसको और भी मन था कुछ खरीबने का और हम लोग कुछ और खरीब नहीं पाए हम लें सोचा हैं नेक्स्ट यर दो तीन दिन के लिए प्लीच अगर चुट हुए हम रहे हैं अग्तां आप्टा ही ने चला पैसे कहा हुडगे हैं और है भी देन्ग कुछ पर्स की खरीडा हुए है लिया हुए है अपने लिए अपने म ममी के लिए सब कुछ